छत्तीसगढ़ में भाजपा के प्रत्याशियों की घोषणा होने के बाद नाराजगी भी अब खुलकर सामने आती जा रही है। इसी को लेकर अब Dantewada में नक्सलियों के हाथों जान गंवा चुके विधायक Bheema Mandavi की बेटी Deepa mandavi ने एक वीडियो जारी कर भाजपा पर आरोपों की बौछार कर दी है। पहले आप सुनिए कि Deepa Mandavi ने क्या कहा, फिर हम आपको Bheema Mandavi और दीपा की मां ओजस्वी मंडावी के बारे में भी बताएंगे।
नमस्कार, मैं Deepa Mandavi, स्वर्गीय Bheema Mandavi की बेटी। आज मैं इस वीडियो के माध्यम से हमारे भाजपा पार्टी के सभी कार्यकर्ताओं एवं नेताओं से ये पूछना चाहती हूँ कि पार्टी ने मेरी मम्मी श्रीमती ओजस्वी Bheema Mandavi को विधानसभा की टिकट न देकर मेरे पापा के बलिदान को बेसौफ किया है। भले ही मेरी मम्मी राजनीति में नहीं है, पापा के जाने के बाद उन्होंने राजनीति में कदम रखा, लेकिन आज भी मेरे परिवार के हर सदस्य में इस पार्टी को लेकर वही सम्मान है जो मेरे पापा के अंदर थी। मेरे पापा ने इस पार्टी के लिए अपनी जान दे दी। उनके जाने के बाद हमें अपने कल का पता नहीं था, फिर भी हमारी मम्मी ने हमें संभाला और इस पार्टी में मेरे पापा की जगह दी। उसी सिद्ध उसी शिद्दत के साथ जो मेरे पापा के अंदर थी, हमारे Dantewada की जनता के लिए और हमारी भाजपा पार्टी के लिए। क्या मेरे पापा के बलिदान की कोई कीमत नहीं है आप सभी पार्टी वालों के सामने? क्या मेरे पापा से कोई कमी रह गई? जबकि आज भी जनता सिर्फ मेरे पापा को चाहती है और मेरे पापा के इसी अधूरे कार्य को और उनके सपने को पूरा करने के लिए मेरी मम्मी पार्टी में आई थी, राजनीति में उन्होंने कदम रखा था। और मैं आज अभी हमारे पार्टी के सभी कार्यकर्ताओं एवं नेताओं से ये पूछना चाहती हूँ, मुझे मेरे इस सारे सवालों का जवाब चाहिए कि आप लोगों ने हमारे साथ ऐसा क्यों किया।
दरअसल साल 2012 के चुनाव में भाजपा ने Dantewada विधानसभा सीट से कांग्रेस के दिग्गज नेता रहे महेंद्र कर्मा के सामने पंचायत सचिव Bheema Mandavi को उतारा था। भीमा ने यह चुनाव जीत लिया। फिर साल 2013 जीरम में नक्सलियों ने महेंद्र कर्मा की हत्या कर दी थी। इसके बाद इसी साल Bheema Mandavi महेंद्र कर्मा की पत्नी देवती कर्मा से चुनाव हार गए, लेकिन इसका बदला उन्होंने साल 2018 में देवती कर्मा को हरा कर लिया और जिस वक्त नक्सलियों ने उन्हें मौत के घाट उतारा वे Dantewada से विधायक थे। वहीं बात अगर दीपा की मां ओजस्वी मंडावी की करें तो भाजपा ने सांत्वना लहर का फायदा उठाने के लिए Dantewada से Bheema Mandavi की पत्नी ओजस्वी मंडावी को उपचुनाव में टिकट दिया, लेकिन वे हार गई। लिहाजा इस बार उनकी जगह भाजपा ने चेतराम अटामी को टिकट दिया है, जिससे Deepa Mandavi नाराज हैं। तो भाजपा के इस बदलाव को आप किस नजरिए से देखते हैं? अपनी राय भी जरूर comment करें।